तो पल पल की अपडेट हम आपको दे रहे हैं और प्रतापगढ़ से आपको बड़ी खबर बता देते हैं कि वोट डालने के लिए घर से बाहर निकल चुके हैं राजा भैया। थोड़ी देर में वोट डालते हुए भी नजर आएंगे। वोटिंग से पहले राजा भैया ने पूजा अर्चना की है और ये सीधी तस्वीर आप देख रहे हैं। वोटिंग डालने के लिए, वोट डालने के लिए घर से निकल चुके हैं, अपने समर्थक भी उनके साथ दिख रहे हैं और
इस बार कुंडा का समीकरण क्या लग रहा है सर आपको?
बहुत शानदार, हर बार से बेहतर,
वोट डालने के लिए जा रहे हैं।
निश्चिंत है सर? बिल्कुल
एकदम निश्चिंत।
तो राजा भैया को आप सुन रहे थे जिन्होंने कहा कि एकदम वो बिल्कुल निश्चिंत है इस चुनाव में कि वो एक बार फिर परचम लहराते हुए भी नजर आएंगे। तो एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं और प्रतापगढ़ से आपको बता दें बड़ी खबर आ रही है जहां थोड़ी देर में वोट डालते हुए भी राजा भैया नजर आएंगे। और जैसा कि हर प्रत्याशी चुनाव से पहले और चुनाव के दौरान करते हुए नजर आया, पूजा अर्चना करते हुए तमाम प्रत्याशी नजर आए और राजा भैया भी आज वोट डालने से पहले।
देखिए राजा भैया घर से बाहर निकल चुके हैं। सबसे पहले उनके आ, उनका जो घर है वहां पर एक हनुमान जी का मंदिर भी है। कहीं भी अगर वो जाते हैं तो उनका आशीर्वाद लेते हैं। मतदान से पहले वो भगवान का आशीर्वाद लेंगे और मतदान केंद्र पहुंचेंगे। कुंडा
बिल्कुल धीरेन्द्र, अगर बात करें तो अलग अलग जो प्रत्याशी हैं वो हमेशा ये चीजें परंपरागत है उनके लिए, जो सर्वे सर्वा है उनका आशीर्वाद लेते हैं और फिर वोट करने के लिए निकले हैं। और ये तमाम तस्वीरें हम, चाहे वो पहले चरण की बात हो और अब पांचवें चरण तक पहुंच चुके हैं, तमाम प्रत्याशी हैं उन इस तरह की तस्वीर देखने को मिली है जहां वो पूजा अर्चना करते हैं और फिर वोट डालने, वोट डालते हुए नजर आते हैं। और थोड़ी देर में वो तस्वीर भी देखने को मिलेगी जहां राजा भैया वोट डालते हुए नजर आएंगे। उनके सामने इस बार जो उनके एक टाइम उनके साथी हुआ करते थे गुलशन यादव, समाजवादी पार्टी से इस बार प्रत्याशी है, तो कितना कुछ बदलने का देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर देखें तो दोनों की अपनी अपनी फैन फॉलोइंग है, दोनों के अपने अपने समर्थक हैं और इस बार जो राजा भैया के लिए जो समर्थन था वो कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ भी देखने को मिल सकता है। चाहे वो गुलशन यादव जब होंगे उनके साथ समर्थक देखने को मिलेंगे।
बिल्कुल
और क्या रहेगा इस बार का चुनाव परिणाम वो दस तारीख को ईवीएम जब रिजल्ट आएगा तो पता चल जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल समाजवादी पार्टी की तरफ से प्रत्याशी उतारने के बाद यहां की लड़ाई भी काफी दिलचस्प हो गई है। जो समर्थक नहीं हैं राजा भैया के वो कहीं ना कहीं यहां बटेंगे जरूर, लेकिन जीत को लेकर आश्वस्त दिखाई दे रहे हैं अगर राजा भैया की बात की जाए। और देखिए जैसा कि हम बात कर रहे थे उन्हीं के घर में ये भगवान बजरंगबली की प्रतिमा है।
बिल्कुल शानदार तस्वीर आप देखिए, अपने ही घर में जो हनुमान जी की मूर्ति स्थापित कर रखी है राजा भैया ने, और सुबह गए हनुमान जी के दर्शन के, पूजा अर्चना की, आशीर्वाद लिया। और हर प्रत्याशी के मन में होता है कि जीत उसकी ही है और जीत का आशीर्वाद लेते हुए राजा भैया नजर आ रहे हैं। गुलशन यादव इस बार उनके अपोजिट में समाजवादी पार्टी से नजर आ रहे हैं।
चलिए, कुंडा से बड़ी खबर सामने आ रही है। रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया ने वोट किया है। कुंडा से जनसत्ता दल के प्रत्याशी है राजा भैया और अपने मत का उन्होंने प्रयोग किया है, जाकर वोट किया है। पूजा अर्चना की पहले और उसके बाद वो मतदान केंद्र पर पहुंचे, जहां पर उन्होंने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। वोट करते वो वहां से नजर आए। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कुंडा से। ये तस्वीरें रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया वोट उन्होंने किया है। कुंडा से दरअसल जनसत्ता दल के प्रत्याशी है राजा भैया। पहले निर्दलीय चुनाव वो जीतते आए हैं, तीन दशकों से उनका वर्चस्व वहां पर बरकरार रहा है, लेकिन इस बारी चुनौती इसलिए भी बढ़ी क्योंकि पहली बार कड़ी चुनौती मिल रही है। समाजवादी पार्टी ने भी अपना प्रत्याशी उतारा है और उसी के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी ने भी। तो क्या वर्चस्व बरकरार रहेगा, एक बड़ा सवाल है। तो फिलहाल ये तस्वीरें हम आपको दिखा रही है जहां पर मतदान केंद्र पर पहुंचकर राजा भैया ने वोट किया है, वहां पे अपने मत अधिकार का प्रयोग करते वो नजर आए।
तो सीधी तस्वीर आप देख रहे हैं जिसमें रघुराज प्रताप सिंह और राजा भैया की तस्वीर दिख रही है, वोट करते हुए नजर आ रहे हैं, बेती में पहुंचे हुए हैं और वहां पर उनका मत का प्रयोग वो कर रहे हैं। और ये सीधी तस्वीर न्यूज स्टेट पर सबसे पहले आप देख रहे हैं, कुंडा के बेती में राजा भैया इस वक्त मौजूद है। एक्सक्लूसिव तस्वीर जिसपे वो वोट करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बताएं, कुंडा इस बार रघुराज प्रताप सिंह पहले निर्दलीय लड़ते थे, लेकिन इस बार अपनी पार्टी से जनसत्ता दल से वे नजर आ रहे हैं। और
तो हमारे साथ हमारे गेस्ट लगातार बने हुए हैं। सीनियर जर्नलिस्ट अवधेश जी हमारे साथ बने हुए हैं, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार उमाकांत लखेड़ा जी भी बने हुए हैं। अवधेश जी आपके पास आ रहे हैं। प्रतापगढ़ की अगर बात करेंगे, राजा भैया का जिक्र कर लेते हैं, तो निर्दलीय चुनाव जीतते आए हैं। इस बार चुनौती बढ़ी इसलिए भी क्योंकि पहली बार किसी ने उनके सामने अपना प्रत्याशी उतारा है। इस बार वर्चस्व बरकरार रह पाएगा क्या, क्या नजर आ रहा है अवधेश जी?